इन चीजों को नीचे रखने से नाराज हो जाती हैं माँ लक्ष्मी, जीवन भर बनी रहती है पैसों की तंगी। शास्त्रों में हर चीज के नियम कायदे बताए गए हैं। पूजा पाठ को लेकर भी कुछ नियम हैं। अक्सर लोग नीचे बैठकर पूजा करते हैं, ऐसे में वो कुछ गलतियां कर देते हैं और इसका बुरा असर उन पर पड़ने लगता है। कई बार पूजा करते वक्त हम पूजा की सामग्री नीचे रख देते हैं जो कि सही नहीं है। कहते हैं पूजा की सामग्री नीचे रखने से भगवान नाराज हो जाते हैं और पूजा का फल भी नहीं मिलता। अक्सर जाने अनजाने में हुई इस गलती को हम नज़रअंदाज भी कर देते हैं, लेकिन पूजा के समय कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। हर पूजा के दौरान दीपक जलाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार दीपक जलाने के बाद कभी-कभी हम दीपक नीचे रख देते हैं। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। दीपक को हमेशा किसी थाली, प्लेट, पात्र या फिर कुछ चावल के दाने डालकर ही रखना चाहिए। देवी देवताओं की मूर्ति। शास्त्रों के अनुसार देवी देवताओं की तस्वीर या फिर मूर्ति कभी भी जमीन में नहीं रखनी चाहिए। ऐसा करने से भगवान नाराज हो जाते हैं। भगवान की मूर्ति या तस्वीर को हमेशा चौकी या किसी ऊंचे स्थान पर ही रखना चाहिए। शंख। शास्त्रों के अनुसार शंख को कभी भी सीधे जमीन पर नहीं रखना चाहिए। कहते हैं शंख में माँ लक्ष्मी का वास होता है, इसीलिए शंख को जमीन पर रखने से माँ लक्ष्मी का अपमान होता है। शंख को हमेशा लकड़ी के बॉक्स में या मंदिर में रखना चाहिए, वरना घर में धन संबंधित परेशानी आने लगती है। कलश। शास्त्रों के अनुसार इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए, जब भी कलश स्थापना की जाए तो कलश को सीधे जमीन पर ना रखें। कलश को हमेशा चावल के ऊपर या किसी प्लेट के ऊपर रखें। सोना, गोमती चक्र और कौड़ी। शास्त्रों के अनुसार पूजा के समय सोना, गोमती चक्र या कौड़ी को भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। इन सभी चीजों को हमेशा कपड़े के ऊपर रखना उचित होता है। कहते हैं इन्हें नीचे रखने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं और आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है।